नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से टेस्ट नंबर टू करेंगे यहाँ पर सिक्सटी सिक्स BPSC prelims के लिए हम लोग। आप हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं। BPSC prelims के लिए लेटेस्ट बैच हमने जो शुरू किया है वो 26 जुलाई को शुरू हुआ है। आप अभी से अभी भी उसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप शुरुआत से हमारे गाइडेंस में अपनी तैयारी कर सकते हैं। prelims की पूरा मटेरियल यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाएगा, पूरा स्टडी मटेरियल टेस्ट सीरीज के माध्यम से और पर्सनलाइज्ड गाइडेंस और डिस्कशन ग्रुप जो होता है उसके माध्यम से पूरे डेढ़ सौ मार्क्स की तैयारी करवाई जाएगी। इसमें सारे सब्जेक्ट के पीडीएफ, इंपॉर्टेंट नोट्स और कंपाइलेशन पीडीएफ, समरी पीडीएफ और जितने भी टॉप हमारे क्वेश्चंस होते हैं उसके माध्यम से आपकी बीपीएससी की तैयारी करवाई जाएगी। ज़्यादा जानकारी के लिए इन दो नंबरों पर कॉल कर सकते हैं आप। हम लोग टेस्ट सीरीज इसमें सॉल्व करना शुरू करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की पीडीएफ भी आपको पेड ग्रुप में मिलती है और ऐसी दस टेस्ट सीरीज़ हम मिनिमम करवाने वाले हैं और इससे ज़्यादा भी करवा सकते हैं हम, और वीडियो यूट्यूब पर आते रहेंगे। Sixty six BPSC prelims full length test number second है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारत के संविधान की राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है, यानी कि स्टेट लिस्ट में शामिल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा option number D, forest. Forest जो है ये कंकरेंट लिस्ट में है, इस वजह से ये स्टेट लिस्ट में नहीं है, कंकरेंट लिस्ट में है। क्रुएल्टी टू एनिमल्स पर प्रोहिबिशन और फॉरेस्ट वगैरह ये सब आपके कंकरेंट लिस्ट के पार्ट हैं, ऑप्शन नंबर डी। तो लिस्ट से क्वेश्चन जरूर आता है, सारी तो आप नहीं ध्यान रख सकते, लेकिन एक बार सरसरी निगाह डालेंगे तो कभी-कभी हमको याद रह जाता है और इसमें क्वेश्चन आने की संभावना काफ़ी होती है। Which of the following pair is not correctly matched? तो इसमें नॉट या फिर क्या सही पूछा है क्या नहीं सही पूछा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बीपीएससी में, आप पढ़ें इसको ध्यान से। तो एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट के लिए दिया है आर्टिकल नंबर 165 में, सही है। डेफिनेशन ऑफ मनी बिल्स जो है ये दिया है 199 में, ये सही है। आर्टिकल 199 में मनी बिल को डिफाइन किया गया है। फाइनेंशियल इमरजेंसी से रिलेटेड प्रोविजंस जो है 360 में दिए हुए हैं। तो हमारा एक ही बच रहा है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका बी। बी वाला यहाँ पर रॉन्ग है क्योंकि शेड्यूल्ड ट्राइब्स का जो दिया है वो आर्टिकल नंबर 342 में दिया है, शेड्यूल्ड कास्ट का दिया हुआ है वन, थ्री फोर वन में, तो ये हमारा बी करेक्ट आंसर है और इनकरेक्टली मैच्ड है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अंतरिम सरकार से पूछा है कि खाद्य एवं कृषि विभाग निम्न में से किसके पास था? खाद्य कृषि था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये ऑफिशियल साइट्स पे आप देख सकते हैं, बुक्स में मत देखिएगा, कहीं कहीं पर डिफरेंट दिया है। और जगजीवन राम श्रम के थे, लेबर से रिलेटेड, और ये आपके जोगेंद्र नाथ मंडल ये विधि से रिलेटेड थे। तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया इसमें डी।
निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है, ठीक? तो इसमें भारत भारत के संविधान के लक्षण और हमने किस देश से लिए हैं, इस पर जो है क्वेश्चन आ सकते हैं। अलग अलग भी आ सकता है और इस तरीके से भी आ, आ सकता है। तो एकल नागरिकता कॉन्सेप्ट है, हमने लिया है ब्रिटेन से। कंकरेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट है ऑस्ट्रेलिया से आया हुआ। इमरजेंसी प्रोविजंस जर्मनी से। फंडामेंटल राइट्स जो है ये यूएस से हमने लिया है यूएसए से। तो यहाँ पर ये वाला नॉट करेक्ट होगा, रशिया से हमने नहीं लिया है फंडामेंटल राइट। तो यही वाला हमको फाइंड आउट करना था। यही हमारे क्वेश्चन का हो गया आंसर जो कि नॉट करेक्टली पेयर्ड है। निम्नलिखित में से कौन कौन से निकाय स्वतंत्र निकाय हैं या फिर स्वायत्त निकाय हैं? तो राज्य लोक सेवा आयोग जो है स्वायत्त निकाय है, controller and auditor general of India स्वायत्त है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन स्वायत्त है, ठीक है, इलेक्शन कमीशन भी स्वायत्त है। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, none of the above, all of the above, तो इसमें कौन सा जाएगा? ऑल ऑफ द अबव वाला, ठीक है। तो इसमें आपको वैसे पता नहीं होना चाहिए कि ऑल है कि नन है, लेकिन आपको ई पर मार्क करना है। यहाँ पर ई पर काफ़ी लोग परेशान होते हैं बिहार पीसीएस में, यही यहाँ पर थोड़ा सा टिपिकल बनाता है इस बिहार prelims के एग्जाम को। ऑप्शन नंबर ई इसमें सही है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम कितनी अवधि तक के लिए कार्य कर सकते हैं? तो सिक्स मंथ तक कर सकते हैं, फिर फ्रेश इलेक्शन जो है अरेंज करना पड़ेगा राष्ट्रपति के पद के लिए। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। मैडम भीखा जी कामा के संबंध में सही कथन का चयन करें। इनका जन्म इनका जन्म हुआ था पारसी फैमिली में, ठीक है, और पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना इन्होंने करी थी, अकेले नहीं की थी, और इसमें और भी लोग थे, लेकिन इनका नाम जो है इंपॉर्टेंट है पेरिस इंडिया सोसाइटी में। उसके बाद मैडम कामा प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में भी कार्य कर चुके हैं दादा भाई नौरोजी के लिए। तो वो यहाँ पर सारे स्टेटमेंट सही जा रहे हैं हमारे, all of the above D, D यहाँ पर सही है, उपरोक्त सभी। रिवा भाई राणा मुंकेर शाह बुर्जोरजी गौदर के साथ मिलकर के पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना इन्होंने की थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, उड़ीसा और बिहार की दीवानी कब प्रदान की? तो आपको लग रहा होगा कि कोई अलग सा क्वेश्चन है, आप ध्यान से पढ़िए। अगर आपने सीक्वेंस ऑफ इवेंट पढ़ा है, अगर केवल एनसीईआरटी पढ़िए तो इससे हो सकता था, हालाँकि डेट पता होना चाहिए। स्पेक्ट्रम में ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद की डेट दी हुई है बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ। ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद जब साइन हुई थी तभी ये तय हुआ था कि शाह आलम द्वितीय जो है वो दीवानी प्रदान करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, उड़ीसा और बिहार के लिए। वो इलाहाबाद और कड़ा जो है वो शुजाउद्दीन मतलब से अवध के नवाब से लेकर के दिया गया था शाह आलम द्वितीय को। शाह आलम द्वितीय जो लिटरली प्रिजनर के रूप में इलाहाबाद में फिर रहने लगे थे, कंपनी ने मजबूर किया था। क्यों ये शर्तें मानी गई थी बंगाल के नवाब के द्वारा और शाह आलम द्वितीय के द्वारा? तो बैटल ऑफ बक्सर आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
Battle of Buxar. Modern history बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, स्पेक्ट्रम, ओल्ड एनसीईआरटी सब पढ़ना चाहिए आपको, तभी ऐसे क्वेश्चन जो आसानी से सॉल्व हो सकेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक विलंबना का कारक नहीं है? ठीक है, तो ये जो है पॉलिटिक्स इसका कारक नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। वैसे तो आर्ट एंड कल्चर ज़्यादा आता नहीं है, सिंपल सा एक क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। जो नारा है निज खामरे धान तोलो, यहाँ पर धन लिखा है, धान तोलो होगा यहाँ पर, किस आंदोलन से जुड़ा हुआ है? तो तेभागा आंदोलन से जुड़ा हुआ है। 1946 करीब तेभागा आंदोलन हुआ था, ठीक है, बरगादारों के बीच और जोतेदारों के बीच आपको पता होगा निज खामरे धन तोलो नारा दिया गया था, यानी कि जो बटाईदार है वो अनाज जो है घर लेकर के नहीं जाएगा, वो सीधे चक्की पर ले जाया जाएगा, जिससे जो मतलब जोतेदार जो होता था, जो भूमि देता था किराए पर, उसका जो अधिकार है वो तेभागा होना चाहिए, इसमें लिखा है, ठीक है। पहले जो होता था इसमें ज़्यादा मिलता था उनको और डिमांड की गई थी कि ज़्यादा मिलना चाहिए जो खेत पर काम करता है, ना कि जोतदार को जो भूमि किराए पर देता है। तो ये था कुल मिला के ऑप्शन नंबर डी, तेभागा आंदोलन, निज खामरे धान तोलो। ब्रिटिश सरकार द्वारा घोषित किए जाने के बाद निम्नलिखित में से कौन सा सुधार लाया गया था जिसका उद्देश्य भारत में धीरे धीरे जिम्मेदार सरकार का परिचय देना था? इंट्रोडक्शन ऑफ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, ये तो टर्म्स हैं, इन पर गौर करना है। ये था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, जिसको मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा आपका बी। नई तालीम का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ये बहुत एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में से एक है। महात्मा गांधी नई तालीम, उन्होंने कहा था कि शारीरिक श्रम पर भी बल देना चाहिए। नई तालीम एक नई तरह की तालीम होगी जिसमें केवल जो है किताबी ज्ञान पर नहीं बल दिया जाएगा। आर्ट, गणित, बाकी पॉलिटी, ये सब पढ़ने के साथ भी बच्चों को आना चाहिए शारीरिक श्रम करना, यानी कि उनसे चरखा चलवाया जाए, उनसे जो है कढ़ाई सिलाई करवाई जाए, मतलब शारीरिक श्रम पर भी फोकस करना है, सिर्फ किताबी ज्ञान पर नहीं, ऐसा महात्मा गांधी का मानना था। ऑप्शन नंबर डी। कौन सा यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है? फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व कर रहे थे मौलवी अहमदुल्लाह, कानपुर में नाना साहब कर रहे थे, बिहार में कुंवर सिंह संभाले हुए थे और बरेली में खान बहादुर कर रहे थे, ठीक है, खान बहादुर। तो ये नाम गलत दिया हुआ है, इस वजह से ये अलग हो जाएगा और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया डी। पेपर हो हिस्ट्री का, स्टेट पीसेस मतलब स्टेट पीसेस का पेपर और न्यूज़पेपर से क्वेश्चन ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। अखबार द इंडियन नेशन की स्थापना 1931 में कामेश्वर सिंह के द्वारा की गई थी। इसका प्रकाशन कहाँ से होता था ये हमको बताना है। तो ये छपता था पटना से, ऑप्शन नंबर सी, पटना। भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने की अधिकारिता रखता है? तो अटॉर्नी जनरल जो है ये भाग ले सकते हैं, जबकि वो संसद का पार्ट नहीं है, ऑप्शन नंबर सी।
भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस और आईपीएस को समाप्त करने की सिफारिश किसने की थी? ये सिफारिश की गई थी राज मन्नार कमीशन के द्वारा। Option number D, Raj Mannar. Question number seventeen, यदि किसी राज्य में लोकसभा की कुल बयालीस सीटें हैं तो उस राज्य में अनुसूचित जातियों के लिए कितनी सीटें जो हैं आरक्षित होनी चाहिए? तो सिक्स होनी चाहिए। इस तरीके के क्वेश्चन आ सकता है। आपको पता होना चाहिए परसेंटेज क्या होना चाहिए। यहाँ पर बन रहा है परसेंटेज के हिसाब से सिक्स। निम्नलिखित में से भारत के उपराष्ट्रपति जो हैं कौन कौन बने हैं? ठीक है, तो इसमें मोहम्मद हिदायतुल्ला भी बने हैं वाइस प्रेसिडेंट और शंकर दयाल शर्मा भी बने हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर ई, उपरोक्त में से एक से अधिक, ई वाला। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है, ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद 1934 का बॉम्बे सेशन, ठीक है, ये सही मिलाया हुआ है। Hakim Ajmal Khan Gaya session 1922, R N Mudholkar Bankipur session 1912, ठीक है। जितने बिहार वाले सेशन हैं जैसे बांकीपुर पटना वाला और ये गया सेशन, जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग सभी। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू का हरिपुरा सेशन दिया हुआ है जो कि रॉन्ग है बिल्कुल, यहाँ पर होना चाहिए सुभाष बोस, सुभाष चंद्र बोस थे यहाँ पर हरिपुरा में, ना कि जवाहरलाल नेहरू। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, डी नहीं सही से मेल खाता है। बीस का बताना है, तीस अप्रैल 1908 को खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने किंग्सफोर्ड पर बम फेंका था, कहाँ पर? ऑब्वियसली इसका आंसर बिहार के मुजफ्फरपुर में होगा, डी। हालांकि किंग्सफोर्ड नहीं मारे गए थे, किसी दूसरे ऑफिसर की वाइफ और बेटी शायद घायल हुई थी इसमें, क्योंकि गाड़ी बदल गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसमें सही है। 16 अक्टूबर 1905 को जब बंगाल विभाजन हो गया था उस दिन शोक दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। किसने सुझाव दिया था कि राखी दिवस के रूप में भी इसे मनाया जाए, यानी कि हिंदू मुस्लिम आपस में राखी बांधेंगे, रक्षा सूत्र बांधेंगे। तो ये रिकमेंडेशन था रविन्द्रनाथ टैगोर का, ऑप्शन नंबर सी। हम भारत को या तो स्वतंत्र करेंगे या फिर स्वतंत्रता के प्रयास में दिवंगत होंगे, ये सेंटेंस जो है किस मूवमेंट के दौरान बोला गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्टेटमेंट बोला गया था, ऑप्शन नंबर ए। 15 अगस्त उन्नीस की मध्य रात्रि के में केंद्रीय असेंबली में जनगण मन और तथा इकबाल का गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किसने गाया था? तो गाया था सुब्बू लक्ष्मी ने, ऑप्शन नंबर डी, सुब्बू लक्ष्मी। गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो यहाँ पर है government of India act 1919, option number B. 25 number question, 1921 के अंत के दौरान हरदोई, बहराइच, सीतापुर में एका आंदोलन हुआ था, क्या इसका रीजन था? इसका रीजन था उच्च भूमि किराया, ठीक है, भूमि का उच्च किराया, ऑप्शन नंबर ए। इसमें जो है जुड़े हुए व्यक्ति का नाम अभी पूछा गया था अभियोजन अधिकारी के पेपर में, तो उनका नाम है मदारी पासी, ठीक है, मदारी पासी।
अमार शोनार बांग्ला गीत के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर नॉट करेक्ट यानी कि गलत है ये बताना है, ठीक है। तो सही वाले फाइंड कर लेते हैं। नेशनल एंथम ऑफ बांग्लादेश ये है, ठीक, आपने मैचेस देखे होंगे तो जब आईसीसी के तो नेशनल एंथम होता है उसमें अमार शोनार बांग्ला बजता है। It was inspired, it inspired the liberation struggle of Bangladesh. तो बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम को इसने प्रेरित किया था, करेक्ट। रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने इसको लिखा है और स्वदेशी के टाइम पर लिखा था 1905 में, ठीक है। तो हमारा इनकरेक्ट वाला हो गया ऑप्शन नंबर ए, मतलब आपका क्विट इंडिया मूवमेंट से इसका कोई लेना देना नहीं है, तो हमारा आंसर हो गया इसमें ए। गुफकराल कहाँ पर है? गुफकराल नियोलिथिक साइट है आपकी कश्मीर में, बुर्जहोम गुफ, गुफकराल ये कश्मीर में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। बिहार की इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट का नाम अगर आप बताएंगे तो क्या नाम होगा उसका? चिरांद। बुद्धिज्म में या फिर जो हम बौद्ध धर्म में जो प्रतीक चिन्ह है तो बुद्धा की लाइफ से संबंध कौन सा नहीं रखता है बताना है। तो बर्थ का सिंबल उनका है लोटस एंड बुल, सही है। ज्ञान प्राप्त करने का एनलाइटमेंट का है पीपल, ठीक है, बोधि वृक्ष के नीचे हुआ था। निर्वाण का है फुटप्रिंट, लेकिन रिनाउंसिएशन का हॉर्स है, ठीक है, हाथी नहीं है। तो ये वाला जो है नॉट करेक्ट है, यही हमारे क्वेश्चन का हो गया आंसर। ग्रह त्याग का है आपका घोड़ा, ना कि हाथी। निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों से संबंधित नहीं है? अहिंसा दोनों से संबंधित है, वेदों के प्रति उदासीनता दोनों में है, रीति रिवाजों की अस्वीकृति दोनों में की गई है, लेकिन सेल्फ सप्रेशन की नहीं बात की गई है, सेल्फ लिबरेशन की बात जरूर की गई है, ठीक है। सेल्फ लिबरेशन, सप्रेशन वर्ड सही नहीं है, ठीक है। शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठों में से कौन सा एक शामिल नहीं है ये बताना है। गोवर्धन मठ पुरी में है और श्रृंगेरी पीठ कर्नाटक में, ज्योतिर्मठ उत्तराखंड में, लेकिन रामेश्वरम में नहीं है, ठीक है, उनका कोई मठ, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर नहीं है। जो एक मिसिंग है वो कौन सा है? वो है द्वारका, द्वारका पीठ गुजरात में। ताम्रपत्र लेख के अनुसार प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का संपर्क कहाँ से था? तो इनका संपर्क था जावा सुमात्रा से, ठीक है। देवपाल के बारे में क्वेश्चन भी आया पहले बीपीएससी में। देवपाल ने जो है पांच गांव दान किए थे शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव को, बलपुत्र देव या बालपुत्र देव को वहां पर विहार के निर्माण के लिए पांच गांव जो है उसने भेंट कर दिए थे देवपाल ने। हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, जावा सुमात्रा। सिकंदर ने निम्नलिखित में से किस शहर की स्थापना नहीं की थी? तो उसने मैसिडोनिया की स्थापना नहीं की थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी।
निम्नलिखित में से कौन सा गलत सुमेलित है, इनकरेक्टली मैच डिफाइंड करना है। तो दशावतार जो है देवगढ़ झांसी में है, ये करेक्ट है, ठीक, ये करेक्ट हो गया। उसके बाद विष्णु टेम्पल ऑफ उदयगिरी विदिशा में है, मध्य प्रदेश में, ये भी करेक्ट है। भीतर गांव का टेम्पल कानपुर में है, कानपुर वाले जानते होंगे। विष्णु टेम्पल जो तिगवान का लिखा हुआ है ये आपका जबलपुर में है, ठीक है, जबलपुर, जबलपुर मध्य प्रदेश। तो ये वाला जो है नॉट करेक्टली मैच, तो यही हमारे क्वेश्चन का आंसर भी हो गया। भारत में कौन सी संस्कृतियां एक साथ पाई गई हैं, ठीक है, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हमारे भारत में जो एविडेंसेस मिले हैं उससे पता चलता है कि मिडिल पैलियोलिथिक और नियोलिथिक जो है लगभग एक साथ मिले हैं। इसके प्रमाण लंघनाज में आप देखें गुजरात में, बाकी जगह। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, मध्य पाषाण और नौपाषाण काल लगभग एक साथ भारत में ये देखा गया इसका डेवलपमेंट। प्राचीन इतिहास में यव का उल्लेख है, व्हाट इज यव? तो यव कहा गया है जौ को, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बार्ली। और ये केबीसी में भी आया था क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी साइट जो है, कौन सा स्थल पुरातात्विक स्थल पुरा पाषाण युग से संबंधित नहीं है? तो पुरा पाषाण युग से संबंधित नहीं है चिरांद, क्योंकि इसका संबंध जो है नौ पाषाण काल से, ऑप्शन नंबर सी। बाकी हुंगसी, भीमबेटका मध्य प्रदेश में, कुरनूल कर्नाटक में, ये सब जो है संबंधित हैं पैलियोलिथिक एज से। निम्नलिखित में से कौन सा अब्बासी वंश के प्रथम आठ खलीफाओं से संबंधित नहीं है? तो ये है Ubaida, option number B, option number B. Abbasi वंश के जो प्रथम आठ खलीफा हैं वो कौन से हैं? अब्बू अबुल अब्बास सफ़्फ़ा, अबू जाफर, मंसूर, महदी, हादी, हारून रशीद, अमीन, मामून, मुतसिम, ठीक है, उबैदा नहीं है इसमें। बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? यह है Joseph Kaka Baptista, option number B, option number B. निम्नलिखित में से कौन फरवरी 1918 में गठित यूपी किसान सभा की स्थापना संबंधित नहीं था? चाहे बिहार किसान सभा हो चाहे यूपी किसान सभा, जितनी भी किसान सभाएं बनी उनसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो महात्मा गांधी का कोई रोल नहीं था इसमें, ठीक है, महात्मा गांधी का यूपी किसान सभा के सृजन में कोई रोल नहीं है। ब्रिटिश सरकार के द्वारा हाजिक उल मुल्क की पदवी किसे, पदवी को खिलाफत आंदोलन के दौरान किसने त्याग दिया था? ये त्यागा था आपके हकीम अजमल खान ने, option number A, Hakim Ajmal Khan. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग का संकल्प पारित किया गया था। इस सेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ऑब्वियसली जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किसके लिए अगस्त 1932 में रामसे मैकडोनाल्ड ने जो सांप्रदायिक पंचाट या फिर हम लोग कह सकते हैं कम्युनल अवार्ड जो है पहली बार पेश किया था, पृथक निर्वाचक समूह बनाया जाए जिसके लिए, किसके लिए बनाया जाएगा प्रथम बार पृथक निर्वाचक समूह? पहले तो मिल रहा था मुस्लिमों को, ये बनाया गया था अनटचेबल्स के लिए, अछूतों के लिए, ऑप्शन नंबर सी।
कौन कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर बिहार विजय के संबंध में गलत हैं? ठीक है, यहाँ का भीरू राजा इंदु दमन बिना के युद्ध किए भाग गया था, ये सही है। बिहार की राजधानी उदंतपुर थी। बख्तियार खिलजी ने नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों को नष्ट किया था, ये भी सही है। बिहार विजय की योजना बख्तियार खिलजी ने बनाई थी, ये भी सही है। सारे कथन यहाँ पर सही है बख्तियार खिलजी के एक्सपीडिशन के बारे में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा ई, यानी कि नन ऑफ द अबव, सारे स्टेटमेंट सही हैं। किस वंश के शासकों ने भारतीयों को उच्च पद पर नियुक्त करने की परंपरा शुरू की थी? तो खिलजी डायनेस्टी ने करना शुरू किया था। बाकी जो गुलाम वंश था वो ज़्यादातर तुर्क लोगों को अपने यहाँ पर रिक्रूट करता था, खास करके गियासुद्दीन बलबन। निम्नलिखित में से कौन सा बाहमनी राजवंश के केंद्रीय प्रशासन के संचालक मंत्रियों का मिलान गलत है? ठीक है, मतलब बहमनी राजवंश में जो एडमिनिस्ट्रेशन होता था उसमें जो है ये टर्म्स है। वकील उस सल्तनत, ये प्रधानमंत्री होता था, करेक्ट है। अमीर जुमला, ये वित्त मंत्री होता था। वजीर अशरफ, ये विदेश मंत्री होता था। सदर ए जाहर, ये सुल्तान के बाद राज्य का मुख्य न्यायाधीश होता था, करेक्ट। और कौन सा यहाँ पर आपका बता रहे हैं कि इनकरेक्ट है, जब सारे ही करेक्ट हैं तो आंसर हो जाएगा ई, यानी कि कोई भी जो है गलत नहीं मिलाया हुआ है, ई। बाबर के भारत विजय अभियान के बारे में कौन कौन सा कथन यहाँ पर आपका सही है? ठीक है, करेक्ट क्रोनोलॉजी यहाँ पर देखना है। कुल मिलाकर के चंदेरी का युद्ध, खांडवा का युद्ध, घाघरा का युद्ध, मतलब कुल मिला के कि बाबर ने जो युद्ध लड़े थे उनको क्रोनोलॉजी में अरेंज करना है इसमें। करेक्ट क्रोनोलॉजी यहाँ से बनेगी। सबसे पहले पानीपत का युद्ध हुआ, ठीक है, पंद्रह सौ छब्बीस। फिर यहाँ पर खांडवा का युद्ध हुआ। खांडवा का युद्ध किसके साथ हुआ था? राणा सांगा के साथ। फिर हुआ था बैटल ऑफ चंदेरी मेदिनी राय के साथ। फिर हुआ था घाघरा या घग्गर का युद्ध, ठीक है। तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजी है, अब आप अरेंज कर लेंगे इसमें। Battle of Khanwa, battle of Chanderi, battle of Ghaghara, option number C यहाँ पर सही होगा। निम्नलिखित में से कृष्ण देव राय ने कौन कौन सी उपाधि धारण की थी ये बताना है। तेलुगु भोज की उपाधि उन्होंने ली, अभिनव भोज की ली, आंध्र भोज की ली, यवन राज स्थापनाचार्य की भी ली। तो सारी उपाधियां थी कृष्ण देव राय के पास। आंसर हो जाएगा हमारा E, all of the above. किसके समय में भूमि मापन के लिए गज सिकंदरी का प्रयोग किया गया था? गज सिकंदरी का प्रयोग जो है सिकंदर लोधी के टाइम पर भी हुआ था और शेर शाह सूरी के टाइम पर भी हुआ था। तो आंसर हो जाएगा इसका ई, यानी कि उपरोक्त में से एक से अधिक। सन की डंडी ये जो है ये एक्सक्लूसिवली शेर शाह के टाइम पर यूज हुई थी, तो ये भी याद रख सकते हैं आप। वैसे बिहार जी के एक पार्ट हो गया सन की डंडी, लेकिन बीपीएससी का हम पढ़ा रहे हैं तो बिहार जी के एक बताएंगे ही। सन की डंडी से मापन की शुरुआत की थी शेर शाह सूरी ने। आंसर हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का ई। शाहजहां के पुत्रों को ऐसे लगाना है जैसे वो बड़े छोटे हैं, तो सबसे मतलब बड़े को सबसे पहले रखना है, तो दारा शिकोह सबसे पहले, फिर शाह सुजा, फिर औरंगजेब, फिर मुराद बख्श। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है।
इनका क्रम देख सकते हैं यहाँ से, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और मुराद बख्श। इन सब के बीच जो बैटल्स हुए थे वो इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब जहाँ जहाँ पर इन शासकों के मकबरे बने उससे मिलाना है। तो अकबर का तो सिकंदरा में, ठीक है, यूपी में करेक्ट है, सभी को पता होगा। हुमायूं का है दिल्ली में, काबुल में बाबर का है, पहले यहाँ पर दफनाया गया था, फिर उसकी शव को ले गए थे वहाँ पर काबुल में, ठीक है। उसके बाद जहांगीर का लाहौर में है। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पर one three two four, option number D. बावन का करेक्ट आंसर क्या है कि जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र महसूस कर रहा था। ये किसके लिए कहा है जियाउद्दीन बरनी ने? ये कहा है अलाउद्दीन खिलजी के लिए, option number D, Alauddin Khilji. विश्व की सर्वोच्च ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई इतनी है अट्ठासी अड़तालीस मीटर, और इसे नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो नेपाल में जाना जाता है सागर माथा के नाम से और कोमोलंगमा के नाम से जाना जाता है चाइना में, चाइन, चीन तिब्बत में। कोमोलंगमा के नाम से जाना जाता है चीन तिब्बत में, और सागर माथा के नाम से जाना जाता है नेपाल में। अब प्रोजेक्ट है और जहाँ जहाँ पर वो बने हुए हैं, कौन सा सही मिलाया हुआ है बताना है। तो मेट्टूर ये कावेरी पर है, और अलमाटी ये चंबल पर नहीं है, इडुक्की ये पेरियार पर है, ठीक है, भाखड़ा नंगल ये नर्मदा पर नहीं है, ठीक है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पर आपका option number C, one and three सही। भाखड़ा नंगल कहाँ पर है? ये सतलज पर है। और अलमाटी ये कहाँ पर है? कृष्णा रिवर पर है। कौन सा यहाँ पर प्रोजेक्ट सही नहीं मिलाया हुआ है? ऑलिव रिडले कंजर्वेशन प्रोजेक्ट 1975, प्रोजेक्ट टाइगर 1973 और प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे, एक ही बच रहा है जो सही नहीं मिलाया हुआ है। प्रोजेक्ट स्नो लिपर्ड ये 2009 में शुरू हुआ था एक्चुअली, 2007 लिखा है, इस वजह से ये नॉट करेक्ट है। भारत में द्रविडियन रेस जो है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो दक्षिण भारत में, ऑप्शन नंबर सी। सत्तावन का करेक्ट आंसर बताना है। 2011 के सेंसस के अनुसार किस राज्य में साक्षरता दर न्यूनतम दर्ज की गई थी ये बताना है। तो राज्यों में केंद्र शासित प्रदेशों को सबको मिला दें तो सबसे कम दर्ज की गई थी बिहार में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सर्वाधिक प्राकृतिक गैस उत्पादन करने वाला देश है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अमेरिका, ऑप्शन नंबर बी। सर्वाधिक अमेरिका करता है, कम से कम टॉप थ्री पता होना चाहिए। तो प्राकृतिक गैस के उत्पादन करने वाले शीर्ष तीन राज्य हैं यूएस, रशिया और ईरान। इस तरीके से रिजर्व यानी भंडारण करने वाले हैं रशिया, ईरान, कतर, इस तरीके से।
फेनिल एक फिनॉल व्युत्पन्न रसायन है, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? फिनाइल, ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, घरों में, दफ्तरों में आपको लगाया जाता हुआ देखने को मिल जाता है। रोगाणुनाशी कहा जाता है इसको, डिसइंफेक्टेंट, ऑप्शन नंबर ए। जिस तत्व के परमाणु में सात प्रोटॉन, सात न्यूट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन होंगे तो द्रव्यमान संख्या कितनी बनेगी? तो सात प्लस सात बनेगी आपकी चौदह, ऑप्शन नंबर बी। हमारे जो आंसर की होती है, जो पेड ग्रुप को मिलती है, उसमें एक्सप्लेनेशन भी लिखा रहता है, मतलब कि अगर आप वीडियो स्किप भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। रेलिवेंट एक्सप्लेनेशन जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको पीडीएफ में लिखा हुआ देखने को मिल जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से खोज और खोजकर्ता की कौन सी एक जोड़ी सही ढंग से मेल नहीं खाती है? क्लोरीन को की खोज की थी शैली ने, नाइट्रोजन की रदरफोर्ड ने, मैग्नीशियम की डेवी ने, आर्गन की खोज की थी आपकी रामजे ने, एक मिनट, रामजे एंड रेले ने खोज की थी आर्गन की। आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, ये सही ढंग से नहीं मेल खाता है। ह्यूमन सलाइवा का पीएच कितना हो सकता है? पीएच से लगातार बीपीएससी पूछ रहा है क्वेश्चन, तो पता होना चाहिए कि ये पीएच हो सकता है 5.5 से 7.5 तक, ऑप्शन नंबर बी। इथीन का फॉर्मूला क्या होता है? ठीक है, इथीन का, एक मिनट, इथेन पूछा है, सॉरी इथेन का पूछा है तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर फॉर्मूले से करेंगे सी एन होता है plus H two N plus two होता है, आपको पता होगा, ये बुक्स में दिया रहता है। तो सी कितना है? टू है, क्योंकि एथ पूछा है, मैथ एथ प्रॉप ब्यूट ये सब आपने पढ़ा होगा बुक्स में। तो इथेन का हो जाएगा यहाँ पर सी टू और H six, C two H six हो जाएगा इसका इथेन का, ऑप्शन नंबर बी। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि इथीन का और ब्यूटीन का आप कैसे बनाएंगे, ये सब बनाना आना चाहिए, आ सकता है, बीपीएससी पूछ सकती है इसको। कौन सी एक रासायनिक प्रक्रिया है, यानी कि केमिकल रिएक्शन है? एक्सहेलेशन, इनहेलेशन। हाँ बिल्कुल ही केमिकल चेंज है इसमें, क्योंकि जो अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है वो बढ़ जाती है, अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन जो अंदर जाती है एक्सहेल्ड गैस में वो घट जाती है, ठीक है। तो ये इनहेलेशन एक्सहेलेशन केमिकल चेंज है। Wine from fruit of obviously chemical change है, रिवर्स नहीं कर सकते इसको। हाँ, कर्ड से मिल्क बनाना, ऑब्टेन, अच्छा मिल्क से कर्ड बनाना ये भी केमिकल चेंज है, फ्रूट राइपनिंग ये भी केमिकल चेंज है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ई, सारे के सारे जो है all of the above chemical change हैं। इनमें से कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है? एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इंपल्स का न्यूटन पर सेकेंड सही है, न्यूटन सेकेंड, और शक्ति का वॉट पर सेकेंड लिखा है जो कि गलत है, इसका होना चाहिए जूल पर सेकेंड। उसके बाद वेलोसिटी का सही दिया हुआ है, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें सी, ये नहीं सही मिलाया हुआ है।
कौन सा पेयर करेक्ट नहीं है? इलेक्ट्रिक बल्ब जो है, ये इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करता है, सही है। उसके बाद है कि कैंडल जो है, ये लाइट एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करती है। कैंडल से साउंड आते कभी देखा है आपने? नहीं। तो ये वाला नॉट करेक्ट है। बाकी सितार जो है मैकेनिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में करता है, इलेक्ट्रिक मोटर जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कर देती है, ठीक है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा बी। समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है? ये वन बटे नाइन होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? बर्फ का संगलन की गुप्त ऊष्मा 3.34 point three four into ten raise to power five joule प्रति किग्रा होती है, करेक्ट। उसके बाद वैल्यू लेटेंट हीट की होती है two twenty two point five into ten raise to power joule पर के जी, ये भी करेक्ट। केल्विन स्केल पर आइस मेल्टिंग पॉइंट होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन पर। केल्विन स्केल पर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है दो सौ तिहत्तर प्लस सौ is equal to तीन सौ तिहत्तर केल्विन। सारे के सारे स्टेटमेंट हो रहे हैं सही, और ये वैल्यूज आपको याद रखनी है, इस वजह से क्वेश्चन डाला गया है। आंसर हो जाएगा हमारा ई, ई आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग की जाती है? ठीक है, अच्छा नॉट यूज्ड है यहाँ पर। कौन सी जो सेमीकंडक्टर के रूप में प्रयोग नहीं की जाती ये पूछा है, ठीक है। तो प्रयोग कौन सी होती है? हमेशा जर्मेनियम या सिलिकॉन होती है, ठीक है। गोल्ड कभी नहीं प्रयोग होगा और एल्युमिनियम हो ही नहीं सकता क्योंकि हमको एक सेमीकंडक्टर चाहिए, एल्युमिनियम कंडक्टर है। यहाँ पर आंसर हो जाएगा more than one of the above, यानी कि ना गोल्ड को यूज कर सकते हैं ना एल्युमिनियम को, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ई वाला। सत्तर नंबर सवाल है, इसमें बताना है कौन सा पेयर गलत मिलाया हुआ है। तो कोटा के किनारे चंबल नदी, सूरत के किनारे ताप्ती नदी और कटक के किनारे महानदी, पटना के किनारे होगा यहाँ पर गैंगेस गंगा नदी। तो ये वाला रॉन्ग हो गया और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बन गया डी। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, लाल मिट्टी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? पहला है कि आयरन, एल्यूमिना, लाइम जो है प्रेजेंट होते हैं सफिशिएंट क्वांटिटी में, करेक्ट। इस सॉइल में lack of nitrogen, phosphorus, bacteria पाया जाता है, करेक्ट। रेड सॉइल जो है ग्रेनाइट रॉक से बनती है और रेड सॉइल जो है मेनली लो रेनफॉल एरियाज में पाई जाती है। तो सारे के सारे करेक्ट हैं यहाँ पर। आपकी रेड सॉइल के बारे में आंसर हो जाएगा ई, यानी ऑल ऑफ द अबव, उपर्युक्त में से सभी। Hazira Bijapur Jagdishpur H V J gas pipeline निम्नलिखित में से किस प्राधिकरण द्वारा निर्मित की गई है? तो निर्मित की गई है gas authority of India limited के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। बिहार में वनों से प्राप्त पदार्थों पर आधारित किस उद्योग में भारत में प्रथम स्थान पर है? तो लैक इंडस्ट्री में है। बिहार से प्राप्त होने वाले पदार्थों के आधार पर भारत प्रथम स्थान पर, ऑप्शन नंबर बी, लाख उद्योग में।
निम्नलिखित में से फ़सल और उत्पादक क्षेत्र में कौन सी जोड़ी सही नहीं मिलाई हुई है? ठीक है? तो गेहूँ जो है पश्चिमी घाट में नहीं उगेगा, ठीक है? ये बिल्कुल आपने इसमें देख लिया होगा। राइस जो है ये यांगस्ते प्लेन में उगेगा। चाइना राइस का सबसे बड़ा उत्पादक है पूरे देश में। जूट जो है गैंगस डेल्टा में बनेगा, जैसे बांग्लादेश सबसे बड़ा उत्पादक है। मतलब बांग्लादेश वाले डेल्टा में काफ़ी ज़्यादा उत्पादन होता है इसका। काफ़ी कॉफ़ी जो है ये साओ पाउलो पठार पर ये सही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ए, ये सही नहीं है। अबूझमाड़ और रामगढ़ की पहाड़ियाँ कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी? ये मिलती हैं छत्तीसगढ़ में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इक्विपमेंट इन्वेंटर, रिवॉल्वर का आविष्कार कोल्ट ने किया है, पैराशूट का एजी गॉन्ड्रिन ने, और टेलीग्राफ का आविष्कार कोल्फ ने नहीं किया है, इसका आविष्कार किया है मोर्स ने। तो ये वाला जो है नॉट करेक्ट है और ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। टायर का आविष्कार डनलप ने किया है। सतहत्तर में बताना है शरीर के विभिन्न भागों के कार्य और कार्य विधियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ये कहलाता है आपका physiology, option number B, physiology. कौन सा यहाँ पर गलत सुमेलित है ये बताना है, ठीक। आइडेंटिफाई करना शुरू करते हैं। यीस्ट जो है किण्वन में काम आता है, फर्मेंटेशन में। कैसीन जो है इसी कारण दूध का रंग होता है सफ़ेद। अमरबेल जो है ये तना परजीवी है, स्टेम पैरासाइट है, ठीक। और चंदन जो है ये जड़ परजीवी है, ठीक है, रूट पैरासाइट है। तो सारे के सारे सही मिलाए हुए हैं। आंसर हो जाएगा हमारा E, none of the above, यानी सारे सही हैं। निम्नलिखित में से सूक्ष्म पोषक तत्व जो पौधों के लिए जरूरी हैं, यानी कि मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से जरूरी हैं? कार्बन, मैग्नीशियम, सल्फर, फास्फोरस दिए हुए हैं। सारे के सारे मैक्रो न्यूट्रिएंट हैं। यहाँ पर आंसर हो जाएगा more than one of the above, या फिर हम कह सकते हैं ऑल ऑफ द अबव. यहाँ पर आंसर हो जाएगा ई। मैक्रोन्यूट्रिएंट और माइक्रोन्यूट्रिएंट ये दिए हुए हैं, आप इनको याद कर सकते हैं। Carbon, hydrogen, oxygen, sulphur, potassium, calcium, magnesium आ जाते हैं आपके माइक्रोन्यूट्रिएंट में। माइक्रो में आते हैं copper, zinc, manganese, chlorine, boron, iron और मोलिब्डेनम। मानव का शरीर सर्वाधिक मात्रा में किस तत्व से बना होता है? ठीक है, तो वैसे तो हमारे शास्त्रों में पंच तत्व लिखे हुए हैं, लेकिन हम इससे नहीं जाएँगे, हम जाएँगे साइंस के हिसाब से। आंसर हो जाएगा इसका कार्बन। वैसे तो ऑक्सीजन होना चाहिए जो करीब सिक्सटी फाइव परसेंट होता है करीब, लेकिन उसके बाद होता है कार्बन का परसेंटेज सबसे ज़्यादा, ऑप्शन नंबर सी। तो ऑक्सीजन का परसेंटेज है करीब पैंसठ परसेंट, फिर कार्बन का है, फिर हाइड्रोजन का है, फिर नाइट्रोजन का, फिर कैल्शियम का, फिर फॉस्फोरस का। कौन सा स्टेटमेंट गलत है? पहला है कि स्मॉलेस्ट बोन जो है बॉडी में स्टेपीज होती है कान में, सही है। लार्जेस्ट बोन जो होती है वो फीमर होती है जांघ में। There are total of twelve pair of ribs in human body, बारह पेयर होते हैं नॉर्मली, और ह्यूमन स्केल में अट्ठाईस हड्डियाँ होती हैं, यहाँ पर लिखी हैं बत्तीस। तो ये हो गया हमारा आंसर रॉन्ग, और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, गलत मिलाना है, मतलब गलत फाइंड करना था, डी गलत है।
निम्न में से जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने वाले उत्तरदायी पदार्थ का नाम क्या होता है? ये होता है एंजाइम। एंजाइम को इसीलिए बायोकैटलिस्ट भी बोलते हैं। जैसे कैटलिस्ट अभिक्रिया तेज कर देता है, वैसे ही ये आपका एंजाइम होता है बायोलॉजिकल प्रोसेस में। ऑप्शन नंबर सी। तिरासी नंबर बताना है, विटामिन के जो है ये आपका रेटिनॉल है, ठीक है, रेटिनॉल बोलते हैं, और विटामिन बी सिक्स को पायरोडॉक्सिन बोलते हैं, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल बोलते हैं, लेकिन विटामिन के को नेफ्थाक्विनोन बोलते हैं। ये जो है सही है, नेफ्थाक्विनोन, टोकोफेरॉल नहीं है। टोकोफेरॉल किसको बोलते हैं आप कमेंट करके बताइए। फिलहाल यहाँ पर हमारा आंसर हो गया डी। आरबीसी का रंग लाल क्यों होता है? तो इसका कारण है हीमोग्लोबिन, ठीक है, option number B. Zee Jaipur literature festival का आयोजन हुआ था डिग्गी पैलेस जयपुर राजस्थान में, और स्टेट चीफ मिनिस्टर ने इसका इनॉग्रेशन किया था। किसने किया था? ऑब्वियसली राजस्थान का ही करेंगे, Ashok Gehlot, option number A. Bharat सरकार ने goods and service tax network GSTN को बेहतर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ साझेदारी की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इन्फोसिस। बहुत जरूरी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, डी। हाल ही में जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में महाकवि कन्हैया लाल सेठिया अवार्ड दिया गया है, किससे मिला है? ये मिला है अरविंद कृष्ण मल्होत्रा को, option number A, Arvind, Arvind Krishna Mehrotra. Bharat निर्वाचन आयोग की स्थापना के सत्तरवें वर्ष के अवसर पर भारत निर्वाचन आयोग की मेजबानी में प्रथम सुकुमार सेन स्मृति व्याख्यान किसने दिया था, किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था प्रणब मुखर्जी के द्वारा, हमारे पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee, option number B. Recently who inaugurated the 79th Foundation Day celebrations of Income Tax Appellate Tribunal ITAT All India Members Conference at New Delhi. New Delhi में आयकर अपीली न्यायाधिकरण का स्थापना समारोह और अखिल भारतीय सदस्यों का सम्मेलन हुआ था। इसका उद्घाटन किसने किया था? इसका उद्घाटन किया था हमारे सीजेआई ने, सैंतालीसवें सीजेआई शरद अरविंद बोबड़े ने, ऑप्शन नंबर ए। भारत को अस्सीवीं रैंक पर रखा गया था एंटी करप्शन इंडेक्स में, ठीक है, या फिर भ्रष्टाचार बोध सूचकांक इसको बोलेंगे, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में। इसमें कौन सी कंट्री पहले स्थान पर है, यानी कि भ्रष्टाचार सबसे कम जहां पर होता है? फर्स्ट प्लेस पर रखा गया था डेनमार्क को, option number B, Denmark. Recently Pakistan ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया था उनका जो बैलिस्टिक मिसाइल है गजनवी या गजनी बोलते हैं, गजनवी बोलते हैं। तो इसमें कितने टारगेट किलोमीटर को हिट कर सकता है? केवल 290 किलोमीटर, ठीक है। हमारी जो अग्नि का लेटेस्ट एडिशन है वो 5000 तक पहुंच चुका है, ये 290 पर ही है, ऑप्शन नंबर बी।
कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? तेईस जनवरी 2020 को सुभाष चंद्र बोस की 124वीं जयंती मनाई गई थी, करेक्ट। और साउथ अमेरिकन कंट्री गुयाना ने जी सेवेंटी सेवन का ग्रुप जो था उसको प्रेसाइड किया, ये करेक्ट। श्रीलंका ने टॉप किया था world breast feeding best feeding trends, world breast feeding trends initiative की रिपोर्ट में, जिसके अनुसार सबसे अच्छी ब्रेस्ट फीडिंग प्रैक्टिसेस को श्रीलंका फॉलो करता है। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, हमारा आंसर हो जाएगा ई, सारे सही है। भारतीय निशानेबाज अपूर्वी चंदेला और दिव्यांश सिंह पनवाड़ ने यहाँ पर मेडल जीता है Myrton cup international shooting championship जो हुई थी ऑस्ट्रिया में, वहाँ पर उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? दोनों ने गोल्ड जीते हैं दोनों ने, option number B. Bloomsbury anthology of great Indian poems को एडिट किसने किया है, जो रिलीज हुई है तेईस जनवरी 2020 को? इसको एडिट किया है अभय कुमार जी ने, option number B, Abhay Kumar. हाल ही में प्रधानमंत्री के किस पूर्व सचिव को नेहरू मेमोरियल संग्रहालय एवं पुस्तकालय की कार्यकारी परिषद का अध्यक्ष बनाया गया है? ये है Shri Nripendra Mishra, option number B, Nripendra Mishra. हाल ही में भारतीय नौ भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने 15 जनवरी को अपना 145वां स्थापना दिवस मनाया था। आईएमडी की स्थापना कब हुई थी? आईएमडी की स्थापना हुई थी 1875 में, ऑप्शन नंबर बी। इस समय बताइए इनके हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पर हैं। हाल ही में किस राज्य के पर्यटन स्थल में मकर संक्रांति के अवसर पर एक ही बर्तन में उन्नीस सौ पचानवे किलोग्राम खिचड़ी पकाने का नया Guinness book of world record में नाम दर्ज किया गया था? ये इवेंट हुआ था हिमाचल प्रदेश में, option number B, Himachal Pradesh. हाल ही में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के सचिव संजय अग्रवाल ने राजस्थान के किस शहर में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पर चौथे राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? ये किया गया था उदयपुर में, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में मोती दमन जेट्टी से जम्पोर के बीच जम्पोर सी फ्रंट रोड और दमन में एक आयुष्मान भारत वेलनेस सेंटर का उद्घाटन किसने किया है? ये किया है प्रेसिडेंट जी ने, option number A, Ramnath Kovind ji ने। विश्व भाषा डेटाबेस एथनलॉग के 22वें संस्करण के अनुसार 2019 में विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? ऑब्वियसली इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, ऑप्शन नंबर बी। 101 का आंसर बताना है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भारत में पहली बार अंतर जिला इलेक्ट्रिक बस सेवा की शुरुआत किन दो शहरों के बीच की थी? ये बसें चलाई गई थी जनवरी मंथ में पुणे से मुंबई के बीच, option number B C, Mumbai से पुणे के बीच। हाल ही में प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने रंगारेड्डी जिले में श्री रामचंद्र मिशन के नए वैश्विक मुख्यालय कान्हा शांति वनम का उद्घाटन किया था। आपको बताना है कि ये रंगारेड्डी जिला किस प्रदेश में स्थित है? ये रंगारेड्डी जिला है तेलंगाना में, ऑप्शन नंबर सी।
103 से 113 नंबर सवाल तक मैथ्स के क्वेश्चन है, जो कि वीडियो के अंत में सॉल्व करके दिखाए जाएँगे।
निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है? ऊर्जा पिरामिड जो है हमेशा सीधा बनता है, ठीक है, ऑलवेज अपराइट। जैकबसन ऑर्गन जो है ये स्नेक में पाया जाता है, सांप में। यहाँ पर लिखा है गिरगिट में, तो ये गलत है, ये सांप में पाया जाता है, यहाँ पर दिया गिरगिट में, तो ये हो गया रॉन्ग। हमारा क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है बी। बी जो है ये सही नहीं मिलाया हुआ। बाकी आपका परागकण वाली जो चीज़ होती है सहभोजिता को दिखाता है, सहजीविता को, और बायोगैस जो है इसका मेन कंपोनेंट मीथेन होता है। निम्नलिखित में से किस अजैविक अनन्योक्रिया में केवल एक जीव को नुकसान पहुंचता है, यानी कि बायोटिक इंटरेक्शन जिसमें माइनस वाला जो है एक ही को मिलता है, ये plus minus minus zero plus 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 minus, ये सब जो आप देखा होगा इंटरेक्शन इस तरीके से डिनोट करते हैं। पैरासाइटिज्म में जो है एक को नुकसान होता है और दूसरे को फ़ायदा होता है, ठीक है, तो एक जीव का नुकसान हुआ, इसमें कंपटीशन में दोनों का नुकसान होता है, माइनस माइनस। एमेंसलिज्म में एक का नुकसान होता है, दूसरे को कोई फ़ायदा नहीं होता। म्यूचुअलिज्म में दोनों को फ़ायदा होता है। तो हमको कोई ऐसे दो मतलब कोई ऐसा आइडेंटिफाई करना है जिसमें ओनली वन ऑर्गेनिज्म हार्म होता है, तो ये मिल गया और ये मिल गया, एमेंसलिज्म पैरासाइटिज्म, तो हमारा आंसर बन जाएगा ई, यानी कि more than one of the above, option number E. Factor of production कौन कौन सा आपका नहीं है? लेबर होता है, लैंड होता है, कैपिटल होता है, लेकिन बैंक नहीं होता, ठीक है। बैंक से मिलने वाला लोन तो है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, लेकिन बैंक नहीं है, option number D. Consumer protection act 1986 के बारे में बात कर रहे हैं। Does not provide the following right to a consumer. हालांकि इसमें अब परिवर्तन हो गया है, लेकिन इसके हिसाब से इसको सॉल्व करना है 1986 के हिसाब से, यानी एनसीईआरटी के हिसाब से। The right to choose purchase a desired project product, ठीक है, तो ये छूट मिलती है, मतलब ये जो है एम्पावर करता है उपभोक्ता को। Right to information about goods and services, यानी कि उपभोक्ता को वस्तुओं और सेवाओं के बारे में जानने का अधिकार प्रदान करता है। Right to redressal compensation against unfair bargaining and exploitation, अनुचित सौदेबाजी और शोषण के विरुद्ध निवारण का अधिकार प्रदान करता है। ये एक्ट अभी भी करता है, लेकिन कस्टमर की फैमिली को लेकर के ऐसा कोई क्लॉज नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है। आप हमको कमेंट करके बताइए जल्दी से कि जो ये कोपरा एक्ट में ये चेंज हुआ है, इसके अनुसार कितने राशि तक का जो है वाद का निपटारा किया जा सकता है, उस राशि का नाम बताइए, मैक्सिमम कितनी है। निम्नलिखित संकेतकों में से किसके द्वारा देश की शैक्षिक उपलब्धियों का आकलन नहीं किया जाता है? ठीक है, शैक्षिक उपलब्धियों का आकलन नहीं किया जाता है, तो अडल्ट लिटरेसी रेट इससे करते हैं, प्राइमरी एजुकेशन सप्लीमेंट रेट इससे भी करते हैं, यूथ लिटरेसी रेट इससे भी करते हैं, लेकिन ओल्ड लिटरेसी रेट से आकलन नहीं करते हैं, ठीक है। डी का कोई यूज़ नहीं है शैक्षिक उपलब्धियों का आकलन करने में। 118 नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि कौन सा फैक्टर ह्यूमन कैपिटल को प्रमोट करने में इंक्लूडेड नहीं होता है। इसका आंसर आप लोग जल्दी से हमको कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका।
भारत में राज्य सरकारों के लिए आय का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? देखिए, जब क्वेश्चन ये जीएसटी आने से पहले पूछा जाता था तब इसका आंसर हो जाता था आपका सेल्स टैक्स, ठीक है। लेकिन जब से जीएसटी आया है तब से आपने देखा होगा जब भी, भी हम किसी राज्य के बजट का एनालिसिस करते हैं तो देखते हैं कि जो स्टेट का शेयर होता है जीएसटी में, स्टेट का जो जीएसटी में शेयर होता है वही जो है सबसे बड़ा उनका स्रोत होता है आय का, ठीक है। तो इसका आंसर वैसे तो सेल टैक्स है, लेकिन अब इसका आंसर बदल जाएगा अगर जीएसटी हो आपके ऑप्शन में, यानी कि जीएसटी का शेयर, सेंट्रल जीएसटी का शेयर या फिर स्टेट जीएसटी एसजीएसटी दिया हो तो एसजीएसटी पर आप टिक करिएगा। अभी इसका आंसर जो है सेल टैक्स मानेंगे हम। 120 का आंसर क्या होगा? Which one of the following is not a tool of fiscal policy. तो फिस्कल पॉलिसी में पब्लिक एक्सपेंडिचर का यहाँ पर कोई रोल नहीं होता, मतलब ये टूल नहीं है आपका फिस्कल पॉलिसी का। एक फल रेल जो चलाई गई थी अपनी तरह की देश की पहली फल रेल कोविड नाइन्टीन के पहले आंध्र प्रदेश से रवाना हुई थी। आंध्र प्रदेश से किस रेलवे स्टेशन की तरफ रवाना हुई थी ये बताना है। तो ये आंध्र प्रदेश से गई थी तड़ीपत्री रेलवे स्टेशन की तरफ, मतलब आंध्र प्रदेश में ये तड़ीपत्री रेलवे स्टेशन तक गई थी, आ, मतलब यहाँ से रवाना की गई थी, ऑप्शन नंबर सी। ये न्यूज़ द हिंदू की आप देख सकते हैं, Tadipatri railway station in Anantapur district to Mumbai, यहाँ ये इसका पूरा रूट था। फ्रूट ट्रेन ये तड़ीपत्री रेलवे स्टेशन अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है वहाँ से मुंबई तक गई थी, 980 metric ton locally grown banana लेकर के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई तक। हाल ही में स्वदेश दर्शन और प्रसाद योजना के तहत जम्मू कश्मीर और लद्दाख पर्यटन मंत्रालय की कितनी योजनाओं को मंजूरी मिली है? तो सात परियोजनाओं को मंजूर कर दिया गया है प्रसाद स्कीम के तहत। हाल ही में मुंबई की 12 वर्षीय काम्या कार्तिकेयन, जिन्होंने उनहत्तर सौ बासठ मीटर ऊंचे पर्वत को फतेह करने, फतेह कर लिया है और सबसे युवा पर्वतारोही बनी है। इस माउंटेन का नाम बताना है। ये माउंटेन है mount Aconcagua, option number A. अब इसकी लोकेशन आप जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपने पढ़ा होगा बरनवाल में, लोकेशन क्या है माउंट एकांकागुआ की। आईफैड की गवर्निंग काउंसिल की तैंतालीसवीं बैठक, जिसका विषय था 2030 तक भुखमरी को समाप्त करने के लिए एक स्थायी खाद्य प्रणालियों में निवेश, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? इसका आयोजन हुआ था रोम में, इटली में, ऑप्शन नंबर टी। हाल ही में किस राज्य के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने 2019-2020 के लिए ई गवर्नेंस पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है आंध्र प्रदेश ने, option number B. The theme of the thirty third African Union summit 2020, इसकी थीम ये थी, ये कहाँ पर हुआ था कॉन्फ्रेंस अफ्रीकन यूनियन का? तो अफ्रीकन यूनियन का हेडक्वार्टर जहाँ पर है वहीं पर अदिस अबाबा में, इथोपिया में, ऑप्शन नंबर ए।
शायद मैं गलत हूँ, अफ्रीकन यूनियन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है आप लोग कमेंट में कंफर्म कर दीजिए। इसका आयोजन तैंतीसवें अफ्रीकन यूनियन समिट 2020 का हुआ था आदिस अबाबा में, इथोपिया में। हाल ही में आंध्र प्रदेश ने वाईएसआर पेंशन कनुका योजना शुरू की है। तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन ये राज्य में किस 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 तरह के लोगों को देंगे? तो ये फंड करेंगे या फिर ये सपोर्ट करेंगे दिव्यांगों को, डिफरेंटली एबल्ड पीपल्स को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में बिजली विभाग के लिए प्रदर्शन विनियमन अधिनियम 2019 किस राज्य ने लागू किया है? परफॉर्मेंस रेगुलेशन एक्ट आया है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य ने फरवरी 2020 में प्यार का पौधा अभियान की शुरुआत की है? प्यार का पौधा शुरू किया गया है बिहार में, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिकों ने अरुणाचल प्रदेश में मेंढकों की कौन कितनी नई प्रजातियाँ प्राप्त की हैं? तो ये तीन प्रजातियाँ अभी अरुणाचल प्रदेश में पाई गई थी। हालाँकि अगर ये अगर इस साल बीपीएससी का पेपर हो जाता है तो तो ये रेलिवेंट है, वरना फिर इसको जो है देखना पड़ेगा क्योंकि नई खोजें ही पूछी जाती हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। हाल ही में असम के किस जिले ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन पुरस्कार 2020 जीता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका आंसर है आपका डिब्रूगढ़, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित देशों में से कौन भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत नहीं आ, आता है? यह है इथोपिया, ऑप्शन नंबर सी। दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित स्वर्णिम त्रिभुज को विश्व में किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है ओपियम प्रोडक्शन के लिए, अफीम उत्पादन के लिए, ऑप्शन नंबर सी। अब कुछ क्वेश्चन यहाँ पर बिहार इकोनॉमिक सर्वे से होंगे। बिहार में पिछहत्तर परसेंट टोटल माइग्रेशन किस कारण से हुआ है? लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ये हुआ है वैवाहिक स्थितियों से। विवाह के कारण जो है वहाँ की लड़कियाँ जो हैं इधर उधर गई हैं, माइग्रेशन हुआ है सबसे अधिक जो है इकोनॉमिक सर्वे ने दिखाया है कि मैरिज से हुआ है, उन्होंने नहीं दिखाया एम्प्लॉयमेंट की वजह से, तो हम मैरिज ही यहाँ पर मानेंगे। एक और data based question economic survey latest जो है बिहार का, उससे सड़क दुर्घटनाओं की संख्या डैश प्रति लाख जनसंख्या 2018 के दौरान सभी प्रमुख भारतीय राज्यों में से बिहार में सबसे कम है। तो बिहार में सबसे कम सड़क दुर्घटना है प्रति कितने व्यक्ति पर लाख जनसंख्या के अनुसार, यानी कि प्रति लाख में से नौ दशमलव तीन व्यक्ति जो है दुर्घटना के शिकार होते हैं और बिहार में ये डेटा सबसे कम है रोड एक्सीडेंट्स के मामले में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। बिहार में प्रति हजार वर्ग किलोमीटर पर रेल की लंबाई के संदर्भ में 2017 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार बिहार कितने स्थान पर है? ये लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे जो है 2019-2020 का, उसमें लिखा हुआ है कि बिहार है तीसरे स्थान पर, ऑप्शन नंबर ए। तो जब तक कि बिहार इकोनॉमिक सर्वे 2020-2021 पब्लिश नहीं हो, हो जाता, जो कि जनरली मार्च 2021 तक आएगा या अप्रैल 2021 तक, तब तक हमको यही डेटा जो है याद रखना है, यही अंतिम सत्य है। आगे, राज्य के लिए मार्च 2019 तक बिजली उत्पादन की कुल क्षमता कितनी थी? ये फिगर याद रख सकते हैं, ये है सैंतालीस सड़सठ मेगावाट, सैंतालीस सड़सठ मेगावाट, ऑप्शन नंबर ए।
2019 में 9.4 प्रतिशत की हिस्सेदारी के साथ देश में वाणिज्यिक बैंकों की शाखाओं की संख्या की हिस्सेदारी के मामले में बिहार राज्य जो है पूरे देश में कितने नंबर पर है ये बताना है। तो देश भर की जितनी बैंक शाखाएँ हैं उनकी संख्या के मामले में बिहार दसवें स्थान पर है, ऑप्शन नंबर सी। ये जो क्वेश्चन है ये BPSC 66 में डायरेक्ट पूछा जा सकता है। इसका आंसर है बी। बिहार में प्रति व्यक्ति जीएसडीपी वर्तमान कीमतों पर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये थी और स्थिर कीमतों पर तैंतीस हज़ार छः सौ उनतीस रुपये है। ये फिगर बिल्कुल ऐसे ही याद होना चाहिए आपको, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। ये है कोर बिहार जी के जो आती है आपके पेपर में, ठीक है। स्टैटिक बहुत कम आती है तो स्टैटिक के क्वेश्चन भी हमने कम लिए हैं। क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट आपका नॉट करेक्ट है? बिहार में एनुअल रेनफॉल जो रिकॉर्ड की गई है लेटेस्ट वो है 780 ये मिलीमीटर्स, ठीक है। उसके बाद बिहार में लगभग दो सौ पिचासी आर्द्र भूमि है। टोटल एरिया जो आर्द्र भूमि ने घेर रखा है वो उनतालीस सौ बानवे हेक्टेयर है, जो कि नियरली 0.6 परसेंट जो है टोटल रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया का बिहार का उसको घेरे हुए है, ठीक है। ये भी डेटा करेक्ट है। बिहार में इस समय लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से 11 शुगर मिलें ऑपरेशनल हैं, ये सब सही है। डी में दिया हुआ है कि फॉरेस्ट कवर जो है बिहार का वो तैंतालीस सौ नौ स्क्वायर किलोमीटर है, जो बिहार के टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का 19.9 प्रतिशत घेरे हुए है, जो कि बिल्कुल इनकरेक्ट चला जाता है। यहाँ पर यहाँ पर जो करेक्ट फिगर होगा परसेंटेज वाइज वो हमने अपने इकोनॉमिक सर्वे में दिया है, बिहार का जो हमने समरी दिया है अपने पेड ग्रुप में। ये हमारा थर्ड बीपीएससी का ग्रुप है और इसमें हमने जो समरी दी है उससे हम आपको रीड करके यहाँ पर बता रहे हैं। बिहार में जो ये टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है आईएसएफआर रिपोर्ट 2019 के अनुसार जिसमें फॉरेस्ट कवर है वो है ट्री कवर मिला के हो जाता है ये करीब तिरा ये 9309 स्क्वायर किलोमीटर। और केवल अगर फॉरेस्ट कवर की बात करें तो ये तिहत्तर दशम मतलब तिहत्तर सौ पाँच दशमलव नौ नौ स्क्वायर किलोमीटर है। और कुल मिलाकर के फॉरेस्ट और ट्री कवर बिहार का कंसोलिडेट करते हैं नौ दशमलव नौ प्रतिशत, ना कि उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत जो हमारे स्टेटमेंट में गिवन था। तो ये बस करेक्शन है। तो अब आप यहाँ पर जान चुके होंगे कि यहाँ पर क्या गलती है, नौ दशमलव नौ प्रतिशत होना चाहिए, उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत नहीं। तो ये वाला जो है नॉट करेक्ट है, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। एक सौ इकतालीस नंबर सवाल है, कौन से यहाँ पर नॉट करेक्ट है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व जो है ये बता रहे हैं कि वेस्ट चंपारण में स्थित है। तो वाल्मीकि सेंचुरी बोल रहे हैं, वाल्मीकि नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व वेस्ट चंपारण में है, सही है। और टाइगर पॉपुलेशन बिहार में जो 2010 में 8 थी, अब बढ़ करके 13 हो गई है 2018 में, ये करेक्ट है। उसके बाद है कि विक्रमशिला गैंगस डॉल्फिन सेंचुरी जो है ये कहाँ पर है, भागलपुर में, ये भी सही है। उसके बाद है कि सेंसस 2011 के हिसाब से 48 परसेंट पॉपुलेशन 0 से 18 एज ग्रुप की थी बिहार में, तो ये भी डेटा करेक्ट है। तो सारे के सारे जब करेक्ट हो रहे हैं तो इनकरेक्ट होगा कोई नहीं, यानी कि none of the above, option number E.
बिहार में शुद्ध बोया गया कुल क्षेत्र भौगोलिक क्षेत्र का कितना है? यानी कि to, total net sown area Bihar का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का कितना परसेंट है? छप्पन परसेंट। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। ये जो डेटा है ये आपको हर जगह गलत मिलेगा, हमने क्रॉस वेरीफाई किया है। लेटेस्ट जो बिहार के सोर्सेस में अवेलेबल है उसमें 56 परसेंट है, जब तक कि नया इकोनॉमिक सर्वे नहीं छप जाता 2020-21 का, तब तक यही सही माना जाएगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर सही है नेट सोन एरिया में। वैसे तो आपको मेडिवल इंडिया में सब कुछ बहुत ध्यान से पढ़ना है, लेकिन शेर शाह सूरी का शासन बहुत ध्यान से पढ़ना है। अपने किस विजय अभियान के बारे में शेर शाह ने कहा था कि वह मुट्ठी भर बाजरे के लिए एक समय पूरा हिंदुस्तान खो सकता था। अपने विजयी अभियानों में से राजस्थान विजय अभियान को उसने फ्यूटाइल माना था और उसने माना था कि अगर यहाँ पर वो आगे बढ़ता तो पूरा हिंदुस्तान उसके हाथ से जा सकता था। तो उसने माना कि राजस्थान विजय फ्यूटाइल थी और इसके पीछे उसे नहीं जाना चाहिए था। Option number B. Sher Shah Suri के कंटेम्प्रेरी कौन थे बताना है। तो शेर शाह सूरी का कंटेम्प्रेरी मल्लू खान था और आपका पूरनमल भी था, कीरत सिंह भी था। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर E, more than one of the above, option number E. बताना है किसके शासनकाल में पट्टा और कबूलियत प्रथा की शुरुआत हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा Sher Shah Suri, option number C. Ashoka का कौन सा स्तंभ लेख जो है बिहार में पड़ता है, आधुनिक बिहार में? तो लौरिया अरेराज पड़ता है, लौरिया नंदनगढ़ पड़ता है, ठीक है, तो दो हो गए, इसका आंसर हो गया यानी कि more than one of the above, option number E. निम्नलिखित में से कौन सी महाजनपद का क्षेत्र आधुनिक बिहार में शामिल था? यानी आधुनिक बिहार में कौन कौन सी आती थी? तो इसमें मगध आता था, ठीक है, और आपका सदर्न मल्ल भी आते थे यहाँ पर, सूरसेन नहीं आता था, बाकी चेदी भी आता था थोड़ा थोड़ा। तो आंसर हो जाएगा हमारा एक बार फिर से ई, यानी कि more than one of the above. Gaya जिले में स्थित बराबर की पहाड़ियों के गुहा लेखों में या फिर जो केव इंस्क्रिप्शन है उसमें कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया ये बताना है। इसमें प्रयोग किया गया है प्राकृत भाषा का, ऑप्शन नंबर सी। बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग इसको पाली से कंफ्यूज हो सकते हैं, इसमें प्राकृत ही आंसर होगा इसका। अशोक द्वारा विभाजित किए गए अपने, जो उसने अपने राज्य को पांच प्रांतों में विभाजित कर दिया था, आधुनिक बिहार जो है उसके किस प्रांत में आता था? तो इस तरह के क्वेश्चन बिहार से बनते हैं जो जनरली बुक्स में नहीं दिए रहते हैं, या फिर अगर दिया होगा तो अच्छे से नहीं दिया होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, प्राची। ध्यान रखिएगा, प्राची। ये क्वेश्चन जो है आखिरी, ये रेयरली आपको बुक्स में मिलेगा, और लेकिन ये बहुत जो है आने की इसकी संभावना है। बंगाल के किस नवाब ने मराठा शासकों, बंगाल के किस नवाब से मराठा शासकों ने बिहार और बंगाल के लिए एक लाख बीस हजार का वार्षिक चौथ वसूला था? तो ये वसूला गया था वार्षिक चौथ अलीवर्दी खान से, ऑप्शन नंबर बी। अगर कोई यहाँ पर पता लगा सकता है, कोई बहुत हिस्ट्री ऑप्शनल वाला है, वो यहाँ पर पता लगा करके बताए कि मराठाओं ने किसके नेतृत्व में अलीवर्दी खान से ये चौथ वसूला था, ऑप्शन नंबर बी।
के बाद क्वेश्चन नंबर 103 से लेकर 113 तक हम बात करेंगे मैथ्स के 10 क्वेश्चंस के बारे में। अगर आप हमारे पेड ग्रुप से हैं तो आपको इन 10 क्वेश्चंस की टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कंप्लीट स्टडी मटेरियल मैथ्स का ग्रुप में अवेलेबल है और इसके अलावा हर संडे को यहाँ पे 10 क्वेश्चन का मॉक टेस्ट भी होता है। तो खैर आगे बढ़ते हैं 103 नंबर से। एक बिजनेसमैन है जिन्होंने 5% के लॉस में सबसे पहले किसी सामान को बेचा, तो कॉस्ट प्राइस हमेशा 100%, 5% में बेचा, इसका मतलब 95% में बेच दिया। अगर इन्होंने 10% कम में ख़रीदा होता तो 10% कम का मतलब हुआ 90% में ख़रीदा होता और तैंतीस रुपये ज़्यादा में बेचा होता। तो 95% में पहले ही बेच रहे थे, तैंतीस रुपये ज़्यादा में बेच दिया और ऐसा होने से हुआ क्या, 30% का इन्हें प्रॉफिट हो गया। तो 30% के प्रॉफिट होने का मतलब है 130% बना देना है हमें कॉस्ट प्राइस को। 130% का मतलब है एक सौ तीस बटे सौ, तेरह बटे दस। तो कॉस्ट प्राइस में मल्टीप्लाई कराएंगे तेरह बटे दस, ये सेलिंग प्राइस बना और ये तो सेलिंग प्राइस है ही है, दोनों चीज़ें बराबर। तेरह निम्मे एक सौ सत्रह परसेंट, ये है पंचानवे परसेंट प्लस तैंतीस, एक सौ सत्रह माइनस पंचानवे बाईस परसेंट तैंतीस है। इन्होंने पूछा है कॉस्ट प्राइस, हंड्रेड परसेंट बता देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तैंतीस गुणे में सौ बटे में बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, टू ने हंड्रेड को फिफ्टी टाइम्स काटा, पचास तिया डेढ़ सौ, ऑप्शन सी। एक सौ चार नंबर है एवरेज का। एक स्टूडेंट है जिनके पहले तीन टेस्ट के अंदर एन नंबर का एवरेज आया, तो ये बताइए टोटल कितने नंबर स्टूडेंट ने पाए। हर एक टेस्ट में एन नंबर पाए और ऐसे ऐसे तीन टेस्ट थे, तो थ्री टाइम्स ऑफ एन अभी तक इनके टोटल नंबर हैं। चौथे टेस्ट में हुआ ये कि उन्होंने बीस नंबर और ज़्यादा पा लिए जितना भी वो पहले पा रही थी। तो ये तीन टेस्ट का हिसाब किताब है। चौथे टेस्ट में इन्होंने एन नंबर तो पाए ही, बीस और पा लिए, तो चार टेस्ट का टोटल ये है। और हमसे पूछा है इन्हीं चार टेस्ट का एवरेज, इसको और क्या लिख सकते हैं, four N plus twenty average निकालने के लिए जितने टेस्ट हैं उतने से डिवाइड चार से, ये बनेगा एन प्लस फाइव डी। एक सौ पाँच नंबर है प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एजेस से। एक औरत और उसकी बेटी की एवरेज एज सोलह है, तो टोटल एज डबल होगी बिकॉज दो ही लोग हैं, बत्तीस, लेकिन हमारे हिसाब से टोटल होगा रेशियो सिस्टम के हिसाब से सात और एक आठ, तो आठ नौ के बत्तीस। हमसे पूछा है विमेन की एज, एट फोर ज़ा, सात को चार से गुणा करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस, इतनी बड़ी हैं ये विमेन। बी।
इसके बाद 106 है टाइम, स्पीड और डिस्टेंस से। अगर किसी ट्रेन की स्पीड 40 थी तो वो टाइम पे पहुंच गई, लेकिन अगर स्पीड 35 हो जाए तो ट्रेन 15 मिनट लेट पहुंचेगी। तो बताइए डिस्टेंस कितना कवर किया। तो डिस्टेंस अगर डी हो गया तो अगर स्पीड 40 है तो टाइम बताइए, distance by speed D by forty. Similarly अगर स्पीड 35 है तो टाइम हो जाएगा डी बाई थर्टी फाइव। पंद्रह मिनट का अंतर हुआ। इनके बीच में अंतर बताइए, बड़ी वैल्यू माइनस छोटी वैल्यू। डी को अगर हम बड़ी वैल्यू से डिवाइड करें तो ये पूरी चीज़ छोटी हो जाएगी, और अगर छोटी वैल्यू से डिवाइड करें तो ये बड़ी मिलेगी। तो डी बाई थर्टी फाइव बड़ी में, में से छोटी वैल्यू निकाल देंगे तो ये पंद्रह मिनट पंद्रह बटे साठ घंटे, बिकॉज एक मिनट में एक बटे साठ घंटे तो पंद्रह मिनट में इतना, ये एक बटे चार, चालीस डी माइनस पैंतीस डी फाइव डी, नीचे thirty five into forty equal to one by four, five seven ज़ा फोर टेन ज़ा, डी बराबर आ गया सत्तर किलोमीटर। सी। क्वेश्चन नंबर 107 किसी चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, कॉमन सेंस बेस्ड है। अंधेरे का टाइम है और आपकी अलमारी में कुल मिला के 20 मोजे हैं, जिसमें से अगर हम नीले मोजे की बात करें तो वो 10 हैं, सिमिलरली ग्रे मोजे भी आपके पास 10 हैं। मोजे का शेप साइज छूने से एकदम सेम लगेंगे, अगर आप उन्हें देख पा रहे हैं तो ही अलग कर पाएंगे, बिकॉज देखने में तो कलर अलग हो जाएगा, लेकिन अगर आप देख नहीं पा रहे हैं तो डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल होगा। तो ये बात यहाँ पे है, अंधेरे का टाइम है तो आप अपने हाथ में एटलीस्ट कितने मोजे पकड़ें कि आपके हाथ में कम से कम एक पेयर आ जाए। पेयर का मतलब ये हुआ कि ब्लू ब्लू और ग्रे ग्रे सेम कलर वाले, तो यहाँ पर हमें कम से कम तीन मोजे चाहिए। वर्स्ट केस में तो ये होगा कि तीनों ही एक कलर के मिल जाएं, लेकिन बेस्ट केस में ये हो जाएगा कि ब्लू ब्लू और एक ग्रे मिल जाए और ग्रे ग्रे ब्लू मिल जाए, तो कम से कम तीन चाहिए ए। उसके बाद यहाँ पे x is between minus three and minus one, तो माइनस तीन माइनस एक के बीच में क्या पड़ेगा, माइनस दो, x की वैल्यू है माइनस दो। ऐसे ही एक वेरिएबल y है जिसकी वैल्यू एक और माइनस एक के बीच में पड़ती है, तो ऑब्वियस सी बात है जीरो होगी, y जीरो है। हमें बात करनी है x square minus y square के बारे में। माइनस टू का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर चार आ गया। ये बताइए इनमें से कि चार किन के बीच में पड़ता है, ऑब्वियस सी बात है जीरो और आठ के बीच में, सी, बिकॉज आठ प्लस जीरो आठ बाई दो चार।
109 नंबर क्वेश्चन है मेंसुरेशन से, जिसमें हमारे पास एक टंकी है सिलेंड्रिकल, इसकी हाइट इतनी है, रेडियस इतनी है। अब इसको भरा जाना है, इसका मतलब इसके अंदर कुछ ना कुछ वॉल्यूम आएगा जो कि होता है pi r square h, pi twenty two by seven radius का स्क्वायर हाइट, बाईस चौके अट्ठासी, अट्ठासी मीटर क्यूब का इसका वॉल्यूम है। और इस टंकी में पानी जा कहाँ से रहा है? नीचे एक टंकी के थ्रू ही जा रहा है, कोई पाइप नहीं है, टंकी से टंकी पानी जा रहा है। जिस टंकी में गया वो सिलेंड्रिकल है और जहाँ से जा रहा है वो क्यूबॉइडल है, माचिस की शेप की है, ऐसा समझिए, जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई इतनी है। तो साढ़े पाँच ग्यारह बटे दो चार छः L into B into H volume, बाईस छिंग एक सौ बत्तीस। तो कितना पोर्शन भर गया ये जानने के लिए जिसको भरा जा रहा है उसकी वॉल्यूम ऊपर अट्ठासी, जिससे भरा जा रहा है उसकी वॉल्यूम नीचे ये। अब इसमें अगर हम बात करें बाईस चौके अट्ठासी, बाईस छिंग बत्तीस, टू ज़ा थ्री ज़ा, तो टू थर्ड भर गई। अब हमसे इन्होंने पूछा है कि टैंक को पूरी तरीके से भरने के बाद ये जो माचिस की डिब्बी वाली टैंक है क्यूबॉइडल, ये कितना खाली रह जाएगी? तो देखिए टू थर्ड भर दिया, इसका मतलब वन थर्ड खाली है। ए इसमें दो डिस्काउंट अलग-अलग दिए हैं, बताइए टोटल डिस्काउंट कितना होगा? तो ये गलती मत करिएगा, तीस दस चालीस गलत है, सीक्वेंस से चलेंगे। मान लीजिए एमआरपी है सौ रुपये, इस पे आपने सबसे पहले दस परसेंट का डिस्काउंट लिया तो सौ का दस परसेंट दस रुपये कम करा दिए, नौ बच गए, इनफैक्ट नब्बे बच गए। इस नब्बे पे तीस परसेंट की छूट बताइए कितनी होगी? नब्बे का दस परसेंट नौ, तीस मतलब ट्रिपल सत्ताईस, नब्बे माइनस सत्ताईस तिरसठ। सौ से तिरसठ अगर आप देखें तो कितने की छूट है? सैंतीस की। सौ पे, सौ पे मतलब परसेंटेज सैंतीस परसेंट डी। एक सौ ग्यारह नंबर है रेशियो एंड प्रोपोर्शन से। ए बी सी तीन लोग हैं हमारे पास, इनके बीच में हमें उन्नीस सौ अस्सी रुपये बांटने हैं। किस तरीके से बटेंगे? Half of the A part A by two, one third of the B part B by three, one sixth of the C part C by six, सभी बराबर हैं। ये बताइए, यहाँ पर एक तरीका तो ये है कि एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दें या फिर एक कांस्टेंट वैल्यू के बराबर सबको रख दें के।
ए बाई टू के के बराबर है तो ए का मतलब हुआ टू के, बी बाई थ्री के के बराबर है, इसका मतलब बी की वैल्यू थ्री के, सी बाई सिक्स के के बराबर है, सी बराबर हुआ छः के। ये तीनों के कितने के बराबर हुए, छः तीन नौ दो ग्यारह, इलेवन के, जो कि बराबर है उन्नीस सौ अस्सी। इतने ही रुपए बांटने हैं। इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन एट ज़ा एट्टी एट, एक ज़ीरो। के की वैल्यू आ गई एक सौ अस्सी। हमें चाहिए बी का शेयर, अठारह तिया चौवन और एक ज़ीरो, पाँच सौ चालीस, डी। उसके बाद 112 नंबर में अगर हम बात करें, ये जो लीनियर इक्वेशन है इसके नंबर ऑफ solution, तो A one by A two और B one by B two निकाल लीजिए, इनके बीच में जो रिलेशन होगा इसी के ऊपर डिपेंड करेगा कितने solution है। A one A two X के कोफिशिएंट इक्वेशन वन और टू के लिए, यहाँ से चार, यहाँ से दो, तो फोर बाई टू, यहाँ से माइनस नाइन, यहाँ से three, minus nine by three. जाहिर सी बात है दोनों बराबर तो है नहीं, तो जब भी A one by A two is not equal to B one by B two दिखे, इसका मतलब ये हुआ कि solution यहाँ पे सिर्फ एक होगा, एक्स की एक ही वैल्यू निकल पाएगी, वाई की एक ही वैल्यू निकल पाएगी, वन यूनिक solution.